लोग हमसे कहते हैं भारत हिंदू राष्ट कैसे बनेगा हमें एक दिन कलपना कर रहे थे कि जिस दिन भारत के 35 से 40 करोड लोग मस्तक पर तिलक लगा कर रेलवे स्टेशनों पर रेल पर बसों पर टैक्सियों पर अपने ओफस में गाडियों से जाने लगेंगे और बैठने ल लोग हमसे पूशते भारत हिंदू राष्ट कैसे बनेगा ह्व पॉसीबल हमका its my dear बहुत पॉसीबल है जिस दिन भारत का हिंदू चाह लेगा सरकार की मजबूरी हो जाएगी भारत को लेकिन हिंदू भी सो रहा है इसलिए तो पत्थर खा करके रो रहा है हिंदू सो रहा है इसलिए तो पत्थर खा करके रो रहा है लेकिन हम फिर भी कहेंगे अब भी मौका है समल जाओ सुबह साम उठकर के मस्तक पर तिलक लगा भक्ती मता माता मीरा बाई मीरा भाई के जीवन में भक्ती का बीज उनके दादा राओ दूधा जी के द्वारा बीज आरोपित किया गया गया और आप भी अपने बच्चों को संस्कार में बनाना चाहते हो मेरे पागलो अगर तुम भी चाहते हो तुमारी बेटी और तुमारा बच्चा तुमारा नाम रोशन करे कोई तुमारे उपर टिपड़ी ना करे, कमेंट्स ना करे मेरी प्राथना आए अपने बेटी को अपने बेटे को रामचरत मानस जरूर पढ़ाना ताकि बेटी किसी पढ़ाए के घर जाए तो वह उस घर के लोग माता-पिता को गालीना देवे कि कुछ नहीं सिखाया, कुछ पढ़ाना या ना पढ़ाना, संस्कार जरूर देदेना, बिना पढ़े ही संस्कार पढ़ने मातों से काम हो जाएगा लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि बिद्जाध्यन ना करवाने, खूब करवाने रामचरत मैनस के गीत गुनवाओ हनमान चालीसा का पाठ करवाओ जिस दिन हैसा प्रारंब हो जाएगा न उसी दिन भया तुम्हारा बालक सब हो जाएगा बच्चे को बहुत गुसा आती हो बहुत क्रोधी हो हटी हो कोई दिक्कत ने आप रोज पांच दोहा रामचरत मैनस के करवाओ बच्चे से और सौंबार के दिन संकर जी को अपसेट करवाना प्रारंब कर दो आपका बालक विदिन एक साल में क्रोध पर कंट्रोल कर लेगा प्रतक्ष प्रभाव रामएर के बहुत प्रभाव है हमारा आज हमने भी देखें रामचरत मैनस एक ऐसा ग्रंथ है जिसमें पूरी दुनिया के उत्तर भरे पड़े है संसार का ऐसा कोई प्रशन नहीं जिसका उत्तर रामचरत मैनस में ना हो गए इसलिए रामचरत मैनस को पढ़वाओ अपने बच्चों को संसकार प्राता काल कैसे उठना चाहिए बच्चों को सुना सिखाओ आज कल के बच्चा तुद दस बजी उठत है अब मम्मी डेडी भी बिचित्र है तो लड़का वाले बिचित्र ना हो तो क्या हो बोलो सीता राम जोर से बोलो मम्मी डेडी भी आज कल के पापा भी बड़े खतनाक होते हैं हमारे जमाने में बाप बाप जैसा होता था हमारे समय में बाप का नाम सुनते ही धरती खिसक जाती है माता जी से तो थोड़ा सपोर्ट मिलता था पर बाप तो बाप होता है अब आज के जमाने में बाप भी बड़ा अद्वुत हो गया है एक जगह बाप अपने बच्चे को बाट सब पर मैसेज कर रहा था बेटा पड़ाई क्यों नहीं कर रहा बेटा कह रहा था पापा पड़ रहा हूं बाप ने कहा जूंट मत बोल बरना एक मुक्का मारूंगा बाप ने एक मुक्का लिया बाट सब पर भेज दिया बेटा ने भी रोता हुआ इस्टी कर भेज दिया हूं बताओ मुक्का भी घल गया रो भी लिया और पिटा भी नहीं कोई हमारे जमाने में एक चाटा तीन दन तक इस एक्सरा मसीन सी उल्ची गय थी लोग पूंचते यह क्या है कुछ नहीं निसान है किसके बाप की है और बाप को भी तभी लगता था कि हम बाप हैं जब तक चार बच्चों के बीच में अपने बेटा को पीट ना लिए तो बाप को भी नहीं लगता था कि हम बाप हैं हमारे जमाने में पिता जी भी जहां खेल रहे हो जहां बीच लोग बेट होते हैं, देटा, दस बजे से घर नहीं आये, चार बच्ची देख रहा है, तो बेबी नीचे सिर डाले, जब बाद में मिलते हैं, तुम्हारे पापा तो बहुत खतरनाक है, उनके भी पापा खतरनाक ही होते थी, हम प्राथना करें, ये तो बिनोत की बात ह पर बात जो हम कहना चाहे रहे थे, आप से ये बात कहना चाहे रहे थे, आप अपने बच्चों को प्राता काल उठने से लेकर के, रात्री सयन तक की दवस्ता ठीक है, प्राता काल पांच बजे के पहले तक उठा दो बच्चों, अद दस बजे खुद माता पिता उठते हैं पाँच बजे सो करके उठवाओ, इसके बाद में दो-पाँच मनट कीर्टन करवाओ पराता काल, फिर इसके बाद में भगवन नाम जब करवाओ, फिर पढ़ाई करवाओ, इस्नान करवाओ, शुर भगवान को अर्ग दिलवाओ, रामचरत मानस का पाट करवाओ, बच्चों को इस्कूल जाने दो इस्कूल से आवें जैसी आराम जैसी कृष्णा हलो हाय नहीं अब आज कल आगी को लगो जो मौडरन जवान हो हलो दूरही से ऐसे हाँ थलाओ के लोट के मताना जरूरती नहीं है जैसे हलो मताना सिताराम जैसरी सिताराम जैसरी घंस्याम जैसरी कृष् संसकार देंगे हम प्रन के साथ कहते हैं आपका घर सुधर जाएगा आपका परिवार सुधर जाएगा आपके समाज की संस्कृती सुधर जाएगी हमारा भारत भी सुधर जाएगा